Good morning students, आज हम करेंगे second poem geography lesson. Geography का मीनिंग होता है भूगोल, लेसन पार्ट पर ये एक कविता है जिसमें कवि ने हमारे भूगोल के बारे में बात की है, धरती के भूगोल के बारे में बात की है। वो एक विमान में आकाश में उड़ते हैं और शहर का वर्णन करते हैं, शहर का और धरती का। धरती गोल है और शहर वहाँ बसे हुए हैं जहाँ पर पानी और घाटियाँ हैं, तो इसी का वर्णन यहाँ पर किया गया है। पोएम स्टार्ट करते हैं। When the jet sprang into the sky, it was clear why the city had developed the way it had. Seeing it scaled 6 inches to the mile, there seemed an inevitability about what on ground had looked haphazard, unplanned and without style when the jet sprang into the sky. वो कहते हैं कि जब उनका विमान जेट प्लेन जो था वो हवा में उड़ा, उसने उड़ान भरी, it was clear, तो उनको स्पष्ट हो गया, साफ हो गया, why the city had developed the way it had, कि शहर का विकास इस प्रकार से क्यों हुआ। Seeing it scaled 6 inches to the mile, 6 inches यानी 6 इंच की परत के द्वारा परतों में से मीलों तक देखकर यह स्पष्ट हो गया उन्हें। There seemed an inevitability, inevitability का मीनिंग होगा अवश्यंभावी, यानी जो स्पष्ट हो, आवश्यक हो, तो उन्हें आवश्यक तौर पर ये क्लियर हो गया about what on ground had looked haphazard, कि शहर जो थे वो कैसे कैसे बसे हुए थे, हैपहेजार्ड यानी अव्यवस्थित थे और अनप्लान्ड थे, अनियोजित थे, एंड विदाउट स्टाइल और आकर्षक ढंग से नहीं बसे हुए थे। When the jet sprang into the sky, जब आकाश में उनका जेट प्लेन उड़ा तो उन्होंने ये देखा। When the jet reached 10,000 feet, और जब उनका विमान 10,000 फीट की ऊंचाई पर पहुंचा, it was clear, तो उन्हें स्पष्ट हो गया, why the country had cities where the rivers ran and why the valleys were populated. और जब 10,000 फीट की ऊंचाई पर पहुंचे तो उन्हें ये स्पष्ट हुआ कि जो देश हैं, उनकी जो शहर हैं, सिटीज़ हैं, where the rivers ran and why the valleys were populated, तो वह वो जो शहर हैं वो वहाँ बसे हुए हैं जहाँ पर नदियाँ बहती हैं और जहाँ पर वादियाँ हैं, वहाँ पर सबसे ज़्यादा जनसंख्या या बड़े शहर बसे हुए हैं। The logic of geography, अब उनको ज्योग्राफी का यानी भूगोल का वो तर्क समझ में आया कि जहाँ पर पानी होता था, नदियाँ होती थी और जहाँ पर वैलीज होती थी यानी उपजाऊ भूमि होती थी, वहीं पर लोग अपने घर बसाया करते थे और धीरे धीरे वो बड़े शहर बन गए। That land and water attracted man. अब लॉजिक क्या था ज्योग्राफी का तर्क क्या था कि जहाँ पर धरती धरातल उपजाऊ भूमि होती थी एंड वाटर और नदियाँ बहती थी, पानी होता था, अट्रैक्टेड मैन, वहीं पर आदमी अपना घर बनाया करते थे, मनुष्य अपना घर बनाया करते थे और उसी उन्हीं से आकर्षित होते थे। वाज क्लियरली डिलीनिएटेड। अब ये बात बिल्कुल सही, डिलीनिएटेड का मीनिंग होगा प्रदर्शित होना। अब ये बात बिल्कुल सही प्रदर्शित हो रही थी, सही स्पष्ट दिख रहा था उन्हें। When the jet reach ten thousand feet, जब उनका जेट प्लेन दस हज़ार फीट पर पहुंचा। उसके बाद वो कहते हैं when the jet rose six miles high, जब वो जेट छः मील की ऊंचाई पर पहुंचा, इट वाज क्लियर, तो ये स्पष्ट हो गया द अर्थ वाज राउंड। छः मील की ऊंचाई पर उन्हें लगा जाकर कि अर्थ जो था यानी धरती जो है, भूमि जो है वो गोल है। And that it had more sea than land, और इस पर पानी ज़्यादा है, समुद्र ज़्यादा है और धरातल कम है। आगे वो कहते हैं but it was difficult to understand, पर उन्हें ये समझने में परेशानी हो रही थी, यानी ये उनके समझ में नहीं आ रहा था that the man on the earth found causes to hate each other, कि मनुष्य जो है, हम लोग जो हैं, एक दूसरे से घृणा के कारण क्यों ढूंढ लेते हैं, एक दूसरे से नफरत के कारण क्यों ढूंढ लेते हैं। To build walls across cities and to kill, और ये जो दीवारें नज़र आती हैं हमारे शहरों के चारों तरफ, और जो युद्ध हम करते हैं यानी जो लड़ाई झगड़े हम करते हैं वो हमने कहाँ से सीखे, उनके कारण हम कहाँ से ढूंढ लाते हैं। From that height it was not clear why, कहते हैं शहर की देश को मैं ये तो देख सकता था उस हाइट से, उस ऊंचाई से कि ये कैसे बसा हुआ है, पर लोगों के मन में जो हेट्रेड है और जो युद्ध करने के इरादे हैं, जो लड़ाई झगड़े के इरादे हैं, वो वहाँ से स्पष्ट नज़र नहीं आ रहे थे। It was not clear why, और ये उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा क्यों है, यह कारण उन्हें स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा था। तो जुल्फ़िकार घोष की लिखी हुई बहुत ही सुंदर पोएम है। थैंक यू बेटा।